नमस्कार, मैं हूं आपके साथ जानवी यादव और आप देख रहे हैं HM news. बाबा Ramdev की मुश्किल बढ़ती जा रही है। अभी दो दिन पहले बाबा Ramdev ने कोरोना की दवा लॉन्च की थी, जिस पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। अब बाबा Ramdev की दवा कोरोनिल पर राजस्थान सरकार के बाद महाराष्ट्र सरकार ने भी प्रतिबंध लगा दिया है। महाराष्ट्र सरकार के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने कहा कि कोरोनिल के क्लिनिकल ट्रायल के बारे में अभी कोई पुख्ता जानकारी नहीं है। ऐसे में महाराष्ट्र में इस दवा की बिक्री पर पाबंदी रहेगी। महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने गुरुवार को लिखा, National Institute of Medical Sciences Jaipur ये पता लगाएगा कि क्या पतंजलि के कोरोनिल का क्लिनिकल ट्रायल किया गया था। हम बाबा Ramdev को चेतावनी देते हैं कि हमारी सरकार महाराष्ट्र में नकली दवाइयों की बिक्री की अनुमति नहीं देगी। गौरतलब है कि आयुष मंत्रालय की आपत्ति के बाद राजस्थान पहला राज्य था जिसने बाबा Ramdev की दवा कोरोनिल की बिक्री पर रोक लगा दी थी। राजस्थान सरकार ने अपने आदेश में कहा था कि केंद्रीय आयुष मंत्रालय की स्वीकृति के बिना कोविड 19 महामारी की दवा के रूप में किसी भी आयुर्वेदिक औषधि का विक्रय नहीं किया जा सकता। राजस्थान सरकार ने कहा कि कोविड 19 महामारी के उपचार की दवा के रूप में किसी भी औषधि का विक्रय पाए जाने पर विक्रेता के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। इससे पहले केंद्रीय आयुष मंत्रालय ने Ramdev के दावों पर सवाल खड़े कर दिए थे। बाबा Ramdev ने अपनी दवा का विज्ञापन करना शुरू कर दिया था, जिस विज्ञापन पर रोक लगाया गया और दवा की जांच की बात कही गई थी और पतंजलि से दवा के बारे में जानकारी मांगी गई। हालांकि पतंजलि का दावा है कि उसने आयुष मंत्रालय को मांगी गई सारी जानकारी भेज दी है। बाबा Ramdev का दावा है कि कोरोना के खिलाफ पतंजलि की दवा बिल्कुल सही है। तो ये थी हमारी आज की खास रिपोर्ट। इस तरह की खबरों के लिए देखते रहिए। हमारी न्यूज़ आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी सारी अपडेट्स आपको मिलती रहें।